जी हाँ, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने जन्म तिथि के अनुसार अपना मनोकामना को पूरा कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की मनोकामना हो आपकी, आप मनोकामना पूरी कर सकते हैं, बस आपको अपनी जन्म तिथि पता होना चाहिए। देखिए, आपको पहले एक साधारण सा कागज़ लेना है। कागज़ आपको दिख रहा है, साधारण सा कागज़ है और इस पर इस यंत्र को बनाना है। ये दो यंत्र आपको दिख रहे हैं। यंत्र बनाने के बाद जो ये चकोर वाला यंत्र है, इसके नीचे आपको अपनी जन्म तिथि लिख देनी है। मान लीजिए अगर आपकी जन्म तिथि है एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे या जो भी आपकी जन्म तिथि है, आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद आपको अपनी जन्म तिथि लिखनी है। ये जो तिकोना बनाया है, बीच वाला जो खाना है, इसमें आपको लिखनी है अपनी जन्म तिथि। और अगर आपको अपना जन्म का समय भी पता है तो आप अपने जन्म का समय यहाँ पर लिख देंगे। अगर समय नहीं पता है तो बिल्कुल भी नहीं लिखना है। इस उपाय को आप करेंगे रविवार के दिन और किसी भी अन्य दिन आपको ये उपाय नहीं करना है। शाम के चार बजे से पहले पहले इन दोनों यंत्रों को साधारण से कागज़ पर आप बना लेंगे। बनाने के बाद जैसे जैसा हमने बताया है वैसे करना है, यानी कि पहले आप बना लेंगे, उसके बाद जन्म तिथि लिखनी है, पहले नहीं लिखनी है। ठीक है जी। फिर क्या करना है आपको, जब चार बजे से पहले पहले आप इस यंत्र को बना लेंगे, उसके बाद आपको इस यंत्र को साधारण से किसी भी रंग के कपड़े में, रंग किसी भी रंग का कपड़ा हो, आप उसको घर के मंदिर में रख देंगे। यंत्र को कपड़े के अंदर डालें और घर के मंदिर में रख दें। और जैसा कि हम हमेशा कहते हैं, यंत्र को धूप बत्ती दिया जलाएं, अपने हाथ जोड़ें और जो आपकी मनोकामनाएं हैं वो एक बार इस यंत्र के आगे बोल लें, यानी कि प्रार्थना करें। उसके बाद आपको रोज कम से कम एक माला का जाप करना है। मंत्र क्या है? ओम शन शन शन, ओम शन शन शन। ये मंत्र आपको जपना है कम से कम एक माला। अब ये जो एक माला हम बोलते हैं कम से कम, इसका मतलब ये नहीं है कि रोज आप सिर्फ एक ही माला जपे जा रहे हैं। कम से कम का मतलब यही होता है कि अगर आपके पास उचित समय नहीं है तो आप कम से कम एक माला जप लें, यानी कि जब आपके पास ज़्यादा समय हो तो एक से ज़्यादा माला का जाप करना है। कितनी करनी है? जितना चाहें माला का जाप कर सकते हैं। रुद्राक्ष की माला का आपको इसमें सेवन करना है, यानी कि रुद्राक्ष की माला से आपको मंत्र का जाप करना है। और किसी भी समय मंत्र का जाप कर सकते हैं, लेकिन शाम के चार बजे से पहले पहले ही आपको मंत्र का जाप करना है। और जैसा कि हम हमेशा कहते हैं कि जैसे जैसे आप मंत्र का जाप करते जाएंगे तो वैसे वैसे आपको अपने दिमाग में सकारात्मक बातें सोचनी है, यानी कि जो मनोकामना आप चाहते हैं पूरी हो जाए उसके बारे में सोचना है, पूरा ध्यान लगा देना है, यही सोच लेना है कि हाँ अब से तो ये मनोकामना पूरी होना शुरू हो चुकी है। इस प्रकार से ध्यान लगाते हुए आपको मंत्र का जाप करना है। यदि आपके ग्रह नक्षत्र इस उपाय के साथ सटीक बैठ गए तो इतना लाभ मिलेगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। बहुत ही बेहतरीन परिणाम ऐसे उपायों में मिलता है। और यदि आप अपने ग्रह नक्षत्र के अनुसार उपाय करना चाहते हैं और अपनी जन्म तिथि के अनुसार कुछ अन्य समस्या का उपाय करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, ये एप्लीकेशन दिख रही है आपको, इसको Telegram बोला जाता है, व्हाट्सएप जैसी एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड कर लें अपने फ़ोन पर। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पर जाना है। सर्च पर आपको हमारे जो यूट्यूब का नाम है वो लिखना है KagazParTotke, आपको ये ग्रुप दिख जाएगा जिसमें 1700 से अधिक लोग जुड़े हैं। यही ग्रुप आपको यहाँ पर जाकर ज्वाइन कर लेना है। जैसे ही जुड़ेंगे आपको हमारा मैसेज आ जाएगा। काफ़ी लोगों के इसमें आपको मैसेज भी दिखेंगे जिनको लाभ मिला है। तो इस प्रकार आप हमसे जुड़ सकते हैं। फिर हम आपको आपके ग्रह नक्षत्रों के अनुसार उपाय बताएंगे। अब इस उपाय को कितने दिनों तक करना है ये भी जान लीजिए। इस उपाय को कम से कम आपको 60 दिनों तक करना है। 60 दिनों तक कम से कम करना है। अगर आपकी मनोकामना 60 दिनों से पहले ही पूरी हो जाती है तो भी आपको 60 दिनों तक इस उपाय को करना है। मान लीजिए 45 दिनों में आपकी मनोकामना पूरी हो गई, अब आपको मंत्र का जाप करते हुए बस धन्यवाद देना है यंत्र को, अपने इष्ट देव को कि आपकी मनोकामना पूरी हो गई। दिमाग में सोचते हुए मंत्र का जाप करना है। ठीक है जी, तो ये इस प्रकार से आपको मंत्र का जाप करना है। जब मंत्र का जाप समाप्त हो जाए, पूरे 60 दिन हो जाएं, तो इस यंत्र को कपड़े समेत घर के आसपास किसी भी पेड़ के नीचे रखकर आ जाएंगे। बस पीपल का पेड़ ना हो, इस बात का ध्यान रखना है। और अगर 60 दिनों तक आपको लाभ ना मिले तो ये समझ लीजिएगा कि शायद ये आपके ग्रह नक्षत्रों के अनुसार सटीक नहीं बैठ रहा है, इस वजह से आपको इसमें लाभ नहीं मिल रहा है। फिर भी आप इसको, हम ये सुझाव देंगे कि अगले 15 दिनों तक और करके देख लें, यानी कि 75 दिनों का फिर ये उपाय आपका हो जाएगा। और अगर आप अपने ग्रह नक्षत्र के अनुसार ही ऐसा उपाय करना चाहते हैं पहले ही दिन से, तो जैसा कि हमने बताया आप हमसे Telegram के द्वारा जुड़ सकते हैं। आप, आप जैसे ही हमारा ग्रुप ज्वाइन करेंगे आपको हमारा मैसेज अवश्य आएगा। तो यहाँ तक वीडियो देखा अगर आपने, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि कोई प्रश्न है, कुछ आप पूछना चाहते हैं तो Telegram पर या यूट्यूब के कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं। यहाँ तक वीडियो देखा, एक बार आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।